राधे राधे दोस्तों, मैं आप सबकी होस्ट अंकिता आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पे। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, महाशिवरात्रि आने वाली है। दोस्तों, आज हम अपनी वीडियो में जानेंगे कि महाशिवरात्रि में किन चीज़ों का सेवन करें और किन चीज़ों का नहीं करें। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात बोलूँगी, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा विद बेल के साथ। अगर आप भी इस साल महाशिवरात्रि का व्रत रखने को तैयारी में हैं तो सबसे पहले जान लीजिए कि शिवरात्रि के व्रत में क्या खाया जाता है और क्या नहीं। महाशिवरात्रि का व्रत लोगों के लिए बहुत ही महत्व रखता है, इसलिए व्रत के दौरान कुछ बातों का खास ध्यान रखना होता है। महाशिवरात्रि पर्व के मौके पर भगवान शिव की विशेष पूजा की जाती है और हिंदू धर्म में इस त्यौहार का बहुत महत्व है। इस पावन दिन पर भक्त भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए व्रत रखते हैं, लेकिन महाशिवरात्रि का व्रत करने वाले लोगों को कुछ ज़रूरी बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि छोटी सी गलती के कारण आपका व्रत अधूरा रह सकता है। ऐसी मान्यता है कि सच्चे और निश्चल मन से भगवान शिव की पूजा करने से हर मनोकामना पूरी होती है। अगर आप भी महाशिवरात्रि पर उपवास रखने वाले हैं तो जान लीजिए कि व्रत के दौरान क्या खाना चाहिए और क्या नहीं। पंचांग के अनुसार फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि 8 मार्च 2024 को रात नौ बजकर सत्तावन मिनट से शुरू होगी और 9 मार्च 2024 की शाम छः बजकर सत्रह मिनट पर इसका समापन होगा। महाशिवरात्रि की पूजा निशिता काल में ही की जाती है और निशिता काल का मुहूर्त 8 मार्च को रात्रि के बारह बजकर पाँच मिनट से शुरू होकर रात्रि के बारह बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा। इस बार निशिता काल का केवल इक्यावन मिनट तक ही रहेगा, इसलिए इस बार महाशिवरात्रि पर्व का व्रत और पूजन 8 मार्च 2024 दिन शुक्रवार को किया जाएगा। व्रत में क्या खा सकते हैं ये चीज़ें। महाशिवरात्रि का व्रत जो लोग रखते हैं वे लोग व्रत के दौरान सेब, केला, संतरा, अनार आदि का सेवन कर सकते हैं। इससे शरीर की ऊर्जा बना रहती है और पेट भी भरा रहता है। इसके अलावा व्रती लोग धन धान्य जैसे कि धनिया, जीरा और सौंफ का भी सेवन कर सकते हैं।
शिवरात्रि के दिन व्रत के अनुसार पानी का सेवन किया जाता है, जो व्रत के पालन में महत्वपूर्ण है। शिवरात्रि के दिन अन्न का अत्यंत संयम रखा जाता है, जबकि कुछ विशेष प्रकार के व्रत भोजन का सेवन किया जा सकता है, जैसे कि साबूदाना, खिचड़ी या फलहार। शिवरात्रि के दिन भगवान शिव की पूजा और अर्चना की जाती है, जिसमें शिवलिंग का अभिषेक और प्रार्थना ज़रूर की जाती है। महाशिवरात्रि के व्रत में आप ठंडाई पी सकते हैं, ये पेट की गर्मी को ख़त्म करने में भी मदद करते हैं। शिव भक्तों को ठंडाई का प्रसाद भी बांटा जाता है। चाहे तो आप अपने मनपसंद फल के अनुसार ठंडाई बना सकते हैं। व्रत के दौरान कुट्टू के आटे से बनी चीज़ें खा सकते हैं। इस आटे से आप हलवा, पूरी या पराठा बनाकर खा सकते हैं। इस व्रत के दौरान इसे खाने से आपको कमज़ोरी महसूस नहीं होगी। उपवास में ड्राई फ्रूट्स खाने की सलाह दी जाती है। महाशिवरात्रि के व्रत में काजू, किशमिश, बादाम, मखाना आदि खा सकते हैं। के व्रत में महाशिवरात्रि के व्रत के दौरान आप साबूदाना की खिचड़ी, लड्डू, हलवा खा सकते हैं। इन चीज़ों का ना करें सेवन। महाशिवरात्रि का व्रत रखने वाले लोग भूल से भी लहसुन, प्याज का सेवन ना करें। इस दिन सफ़ेद नमक भी खाया नहीं जाता है। महाशिवरात्रि व्रत के दौरान अनाज जैसे चावल, गेहूँ, जौ, बाजरा, मक्का आदि को नहीं खाया जाता है और मूंगफली, चना, राजमा, मटर आदि भी नहीं खाए जाते हैं। व्रत में किसी भी प्रकार का मांस नहीं खाया जाता है और तेल और नमक का भी उपयोग नहीं किया जाता है। शिवरात्रि के दिन अल्कोहल का भी सेवन नहीं किया जाता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी छोटी सी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। राधे राधे।